So friends, All India Institute of Medical Sciences AIIMS AIIMS New Delhi की तरफ से Nursing ऑफिसर का सबसे बड़ा रिक्रूटमेंट यहाँ पर जारी कर दिया गया। जैसा कि आप सभी को मालूम है, एम्स की जितनी भी वैकेंसीज यहाँ पर रहती हैं सेंट्रल गवर्नमेंट लेवल पर रहती हैं। तो Nursing ऑफिसर का ये जो रिक्रूटमेंट है केंद्र सरकार के तहत ये रहने वाला है। सेंट्रल गवर्नमेंट की आप लोगों की ये जॉब आपके यहाँ पे रहने वाली है। नंबर ऑफ vacancy यहाँ पे डिस्कस करते हैं तो बताना चाहता हूँ तीन हज़ार प्लस पोस्ट इसमें आप पे शामिल कर ली गई। और इसमें दोस्तों जो है BSc nursing candidates apply करें, GNM डिप्लोमा कैंडिडेट्स अप्लाई करें, post basic BSc nursing candidates भी यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। और मेल और फीमेल, तो महिला और पुरुष दोनों इन वैकेंसी को बिल्कुल आप लोग जो है इसमें अप्लाई कर पाएंगे। और दोस्तों इसी पेज पे देखिए एडवर्टीजमेंट्स आपको दे दिए गए हैं। तीन अलग अलग यहाँ पे नोटिफिकेशन रहने वाले हैं, तीनों में अलग अलग vacancy है। एक एक करके सारी जानकारी मैं आपको जल्दी से मैं आपको यहाँ पे रीड करके बता देता हूँ। तो सबसे पहले जो जो है AIIMS New Delhi and other AIIMS, तो भारतवर्ष में जितने भी एम्स हैं उनमें कितनी Nursing ऑफिसर की रिक्वायरमेंट है, उनके लिए अप्लाई करने के लिए आपको क्या करना होगा, कब से कब आपको अप्लाई करना है, ये जानकारी सबसे पहले आप लोग जो है इसमें आप पे चेक कर लें। तो उसको मैं आप पे ओपन कर देता हूँ। तो देख सकते हैं ये नोटिफिकेशन ये पूरा रहने वाला है। और Nursing ऑफिसर की पोस्ट यदि आप लोगों को चाहिए तो इसके लिए जो एग्ज़ाम होता है NORCET nursing officer recruitment common eligibility test, तो इसको आप लोगों को पास करना होगा, आपको मेरिट में आना होगा, तभी जो है आपको ये vacancy पे आपको यहाँ पे ज्वाइनिंग मिलेगी, Nursing ऑफिसर का पद आपको दिया जाएगा। सबसे नीचे मैं आप लोगों को यहाँ पे ले चलता हूँ, पूरे जितने भी एम्स हैं पूरे भारतवर्ष में, देखिए ये कौन-कौन से एम्स हैं, तो सभी एम्स में ये vacancy रहने वाली है और ये टेबल में आपको जानकारी मिल जाएगी। जो भी राज्यों में एम्स हैं यहाँ पे आपको देखिए vacancy का पूरा ब्यौरा नीचे की तरफ आपको दे दिया गया है। देखिए ये पूरी आपको टेबल दे दी गई और करीब करीब 18 जो एम्स हैं पूरे भारतवर्ष में इसमें Nursing ऑफिसर की vacancy है और सभी कैटेगरीज में मेल फीमेल सभी में ये जो है vacancy को डिस्ट्रीब्यूट यहाँ पे कर दिया गया। और लास्ट में देख पा रहे हैं इस वाले भर्ती के विज्ञापन में तीन हज़ार पचपन, तो तीन हज़ार पचपन पद जो है इस वाले नोटिफिकेशन में यहाँ पे शामिल कर लिए गए हैं। तो ये तीन हज़ार पचपन पदों को अप्लाई करने के लिए आपको क्या-क्या योग्यता चाहिए, सबसे ऊपर के पेज की ओर मैं आपको ले चलता हूँ। सिंपल देखिए मैं आपको बता देता हूँ, BSc nursing candidate से अप्लाई करें, आप post basic BSc nursing candidate apply करें और किसी भी राज्य का किसी भी स्टेट का Nursing काउंसिल में रजिस्ट्रेशन है, बिल्कुल आप लोग अप्लाई कर दें। और Bsc कैंडिडेट्स के लिए मीन्स BSc nursing candidates के लिए और post basic BSc nursing candidates के लिए कोई भी इसमें एक्सपीरियंस की ज़रूरत यहाँ पे नहीं है। अब बढ़ते हैं अगली जो इन्फॉर्मेशन है डिप्लोमा कैंडिडेट्स के लिए, Gnm वालों के लिए। तो डिप्लोमा जो Gnm कैंडिडेट्स हैं आप लोग भी अप्लाई कर सकते हैं और रजिस्ट्रेशन किसी भी राज्य का किसी भी स्टेट का Nursing काउंसिल में आप लोग अप्लाई करें।
और दो साल का एक्सपीरियंस GNM कैंडिडेट्स को चाहिए पड़ेगा पचास बेडेड हॉस्पिटल का। और ये जो आपका एक्सपीरियंस है आपकी क्वालिफिकेशन के बाद का ये आपका रहना चाहिए। तो Gnm कैंडिडेट्स को यहाँ पे एक्सपीरियंस यहाँ पे कंपलसरी बोला गया है। और ये कितने वर्ष का होना चाहिए, टू ईयर्स मीन्स दो वर्ष का ये आपका एक्सपीरियंस हो। और ये दोस्तों जो है पचास बेडेड हॉस्पिटल के अंतर्गत आपका ये रहना चाहिए। जो भी आपका एक्सपीरियंस है पचास बेडेड का हॉस्पिटल का हो, तभी आप लोग जो है ये एक्सपीरियंस पे आप लोग जो है Gnm कैंडिडेट अप्लाई कर पाएंगे। एज लिमिट आपको इसमें बता दी गई, अठारह से तीस साल उम्र यहाँ पे रखी गई। और जो भी रिलैक्सेशन मिलता है, रिजर्व यहाँ पे जो कैटेगरी है, आपको आयु में छूट आपको दे दी जाती है। इसके लिए आपको फ़ीस का पेमेंट भी करना होगा, तो तीन हज़ार रुपये फ़ीस का पेमेंट है जनरल ओबीसी कैंडिडेट्स के लिए। एस सी एस टीज़ और ई डब्ल्यू एस है तो आपको दो हज़ार चार सौ रुपये का फ़ीस का पेमेंट है। पी डब्ल्यू डी के लिए कोई भी फ़ीस का पेमेंट नहीं है। और एस सी एस टी जब कभी भी अपना एग्ज़ाम अपीयर होंगे, एग्ज़ाम देने जाएंगे, और ये amount S C S T candidate को वापस कर दिया जाएगा। ये फ़ीस जो है वापस रिफ़ंड आप लोगों को कर दी जाएगी। शर्त यहाँ पे सिर्फ एक है कि आपको अपीयर मीन्स एग्ज़ाम में शामिल आपको यहाँ पे होना होगा। इसके बाद देखिए एग्ज़ाम की डेट आपको बता दी गई, तीन जून 2023 सैटरडे के दिन ये आपका एग्ज़ाम लिया जाएगा। इसके लिए आपको अप्लाई करना है। ये देखिए ऑफिशियल वेबसाइट है और इसके लिए आपको ऑनलाइन आवेदन करना है। पाँच मई 2023 शाम के पाँच बजे तक का समय इसमें आप लोगों को दिया जा रहा है। एज में रिलैक्सेशन के बारे में जानकारी इसमें दे दी गई है। टेबल में जो भी आपकी एज है, S C S T O B C P W D P W D O B C P W D S C S T ex serviceman, तो और यहाँ पे जो सेंट्रल गवर्नमेंट के जो सिविलियंस एम्प्लॉयज़ हैं आप लोगों के लिए भी इसमें आप पे आयु में एज में रिलैक्सेशन इसमें दिया जाएगा। इस नोटिफिकेशन में आप लोगों को और भी जानकारी इसमें दे दी गई है। सिलेबस को लेकर है तो देखिए यहाँ पे जो भी सिलेबस है अकॉर्डेंस एजुकेशन क्वालिफिकेशन और एक्सपीरियंस के तौर पे जो आपका जनरल जो पार्ट रहता है, हर बार की तरह जो सिलेबस कवर किया जाता है इस बार भी वही सिलेबस रहने वाला। तो ये पूरी एम्स की लिस्ट है, एड्रेसेस आपको दे दिए गए। और यहाँ पे देखिए age relaxation ex serviceman candidates के लिए ये सारी इन्फॉर्मेशन दे दी गई है। अब वापस हम लोग ऑफिशियल वेबसाइट की ओर आ चुके हैं। दूसरा नोटिफिकेशन भी मैं आपको ओपन करके दिखा देता हूँ। तो ये जो वैकेंसी है सफदरगंज हॉस्पिटल न्यू दिल्ली के अंतर्गत रहेगी। नॉर्सेट के थ्रू इसमें भी रिक्रूटमेंट जो है नर्सिंग ऑफिसर्स को फिल कर लिया जाएगा सफदरगंज हॉस्पिटल में। सेम टू सेम वही क्वालिफिकेशन है, वही आप लोगों के लिए यहाँ पे योग्यता रहेगी। और यहाँ पे देखिए one year experience in minimum fifty bedded hospital after acquiring the education qualification for Safdarjung hospital New Delhi and R M L hospital New Delhi. तो सफदरगंज जो हॉस्पिटल है न्यू दिल्ली और आरएमएल जो हॉस्पिटल है न्यू दिल्ली Gnm कैंडिडेट्स को इसमें एक साल का एक्सपीरियंस चाहिए पचास बेडेड हॉस्पिटल के अंतर्गत ये आपका एक्सपीरियंस यहाँ पे रहना चाहिए। और जो भी आपका एक्सपीरियंस है आपकी क्वालिफिकेशन के बाद का हो, सेम टू सेम वही इसमें आप देखिए यहाँ पे फ़ीस का क्राइटेरिया है, एग्ज़ाम भी उसी दिन रहेगा और इसमें भी एज लिमिट आपको वही सेम यहाँ पे रखी गई। और देखिए पाँच मई 2023 जो शाम के पाँच बजे तक का समय आपको इसमें अप्लाई कर देना है। इसमें वैकेंसी का डिस्ट्रीब्यूशन भी देख लीजिए, नीचे टेबल आपको दी गई है। तो सफदरगंज जो हॉस्पिटल है इसमें सभी पदों को मिला के सभी कैटेगरीज में 211 पद रहेंगे। आरएमएल जो हॉस्पिटल है इसमें चौरासी पद यहाँ पे रहेंगे। सभी कैटेगरीज में देख लीजिए ये पोस्ट को इसमें यहाँ पे डिस्ट्रीब्यूट यहाँ पे कर दिया गया। तो ये दूसरा नोटिफिकेशन था। वापस से वेबसाइट पे आ चुके हैं, तीसरा वाला नोटिफिकेशन भी ओपन कर लेते हैं। अब देखिए इसमें यहाँ पे जो तीसरा जो नोटिफिकेशन है ये N I T R D means National Institute of Tuberculosis and Respiratory Diseases New Delhi. तो यहाँ पे एम्स न्यू दिल्ली की तरफ से ये रिक्रूटमेंट है, Nursing officer NORCET का ये रिक्रूटमेंट रहेगा। इसमें देखिए सिंपल यदि आप लोग BSc nursing है और simple post basic BSc nursing है, सिंपल Gnm का डिप्लोमा है, बिल्कुल अप्लाई कर दें। इसमें कोई भी एक्सपीरियंस की ज़रूरत आप लोगों को नहीं है और किसी भी राज्य का किसी भी स्टेट का Nursing काउंसिल में आपको रजिस्ट्रेशन चाहिए। और 18 से 35 वर्ष उम्र इसमें आप लोगों के लिए यहाँ पे रखी गई। सेम टू सेम वही फीस का क्राइटेरिया है और यहाँ पे एग्ज़ाम की डेट भी सेम टू सेम वही है और एग्ज़ाम को फॉर्म फिलअप करने की लास्ट डेट भी सेम टू सेम वही है। आखिर में मैं आपको यहाँ पे नीचे की तरफ ले चलता हूँ, नंबर ऑफ़ वैकेंसी यहाँ पे इसमें कितनी शामिल कर ली गई। तो देखिए N I T R D means National Institute of Tuberculosis and Respiratory Diseases, इसमें दो ही पद इसमें शामिल किया गया, एक अनरिजर्व में है, एक एस टी कैटेगरी में रहने वाला है। तो एम्स में ये वैकेंसी यहाँ पे रिलीज़ कर दी गई। Nursing ऑफिसर का ये रिक्रूटमेंट यहाँ पे शामिल किया जा रहा और उम्मीद करता हूँ वैकेंसी की इन्फॉर्मेशन मिल गई होगी। आप चाहें तो वीडियो को लाइक कर सकते हैं, अपने सभी फ्रेंड्स लोगों को इस वीडियो को शेयर करना ना भूलें। अपने सभी फ्रेंड्स लोगों को आपके व्हाट्सएप ग्रुप में और आपके व्हाट्सएप पर जितने भी आपके Nursing कैंडिडेट्स हैं सभी को ये वीडियो शेयर कर दें। चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें। इसी तरीके से वैकेंसीज़ की जानकारी आपको मिलती रहेगी। वीडियो के नीचे जाएं, सब्सक्राइब के रेड बटन को क्लिक करें, हर वैकेंसी का अपडेट आगे भी पाते रहें। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में। Thank you so much.